हेलो एवरिवन, मैं हूँ रीना, स्वागत है आपका टॉप थ्री वर्ड में आपके यल्मारी में ऐसी बहुत सारी साडियां पड़ी होंगे जिससे आप एजस साडी अप पहनना नहीं चाहतें उसके अलग-अलग रिजन हो सकते हैं ऐसे बहुत सारी साडी के पीछे हमने बहुत पैसे खर्च किया है तो हम उसे वेश्ट जाने भी देना नहीं चाहतें तो आज के वीडियो में मैं आपसे साडी का बहुत थी अमेजिंग रियूस बताने वाली हूँ मेरे पास एक लेरिया डिजाइन की साडी है आपके पास जो भी है इसे सिफोन टाइप के फैबरिक में साडी तो आप इसका यूज इस तरह से कर सकते हैं मैंने 26 by 26 इज इसका फोल्डेट फैबरिक लिया है अब इसे हमें कट कर लेना है इसके लिए आप लेरिया बांधनी या फिर कोई भी फ्लावर प्रिंट का भी यूज कर सकते हैं और प्लैन है तो ज्यादा अच्छा लगेगा अब इसे हमें कॉर्णर से फोल्ड कर लेना है और हम आपको जितना भी गला रखना है उस रिसाब से आप 5-6 इंचिस पर यहां पर मार्क कर लीजिए और फिर इसे कट कर दीजिए अब हमें यहां से इसे डफल फोल्ड करके स्टिच कर लेना है हमने यहां पर स्टिच कर ली है अब इसे यहां से हमें स्टिच कर लेके जॉइंट कर लेना है यह हमारे स्टिच हो गई यहां पर आपको लेस लेना है और लेस आप पॉम पॉम भी ले सकते हैं या फिर आपको कोई अलग डिजाइन पसंद है तो वो भी ले सकते हैं मैंने यहां मोती वाला लेस यूज किया है और इसे हमें नीचे पूरे में अटेच कर लेना है इसी तरह से अब हमें गले में भी लेस को अटेच कर लेना है तो यह हमारा पॉंचो हो गया है बिल्कुल रेडी आप इसे कुर्ती के साथ या फिर टॉप के साथ कहीं भी प्यार कर सकते हैं यह बहुत ही क्यूट दिखता है इसे आप स्कॉर्ट के उपर या तो फिर जिन्स के उपर बेर कर सकते हैं आज कर पौँचो बहुत ही ट्रैंड में है तो इस तरह से आप अपने साडी का रियूज कर सकते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे जएधा से ज़्यादा लाइक करें और इपने सभी दोस्तों के साथ शियार करें और अगर आपने याइडिया किसाद, तब तक किली बाइबाइ